एक मुलाकात की आज की स्कारक्रम में एक बर फिर से आपका बहुत-बहुत स्वागत है अभी नंदन है दर्शको एक मुलाकात की आज की श्रिंखला में हमारे बीच में बहुत चुकी हैं आज की हमारी बहुत ही खास महमान राज माता ओफ वरोदा हर हाइनस श्री मती, शुभांगी राजे गायकवार जी आपका इस कारेक्रम में पढ़ारने पर मैं बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ ओम शांती सबसे पहले तो आपसे जाना चाहूंगी कि आप यहां पर आए है और एक अध्यात्मिक वातावरंड है, ग्लोबल सब्मिट के इस कारेक्रम में आप अधारे हैं आपको यहां के कैसा लग रहा है? यहां आके बहुत विशिश जैसे अनुभव हो रहा है क्योंकि मुझे लगता है यहां के परिसर में आते ही मुझे एक चान्ती का अनुभव हुआ और सबसे मिलके जो यहां के संचालक हैं और जो माननिया, दादी और उनसे सब लोगों से मिलके और मुझे मेडिटेशन रूम में भी थोड़ी देर बैठने का आवसर मिला तो वो सब एक विशेश अनुभव हुआ कह नहीं सके मैं कि एक अनन्त का अनुभव था या एक दूसरा कुछ अनुभव था जरूर मुझे यहां के अनोखी शांती मिली और वातावरन बहुत ही प्रभावित हुई हुँ मैं वातावरन से क्योंकि एक शांती का वातावरन है और फिर उसमें और उसमें और जा भी है जी जी अनि इस नोट जस्ट पीसफुल बट देर इस अ देर इस स्ट्रेंथ इन अलसो जी तो इस हिसाब से मैं खुशी हूँ कि मुझे आज इहां आने का उसर मिला और इस ग्लोबिल समिट में मुझे आमंतरत किया गया तो मैं सब को एक बहुत ही मेरा भिवादन भी देती हूँ धन्यवाद भी देती हूँ यहां के कैसा लगा तो वो चीज़ चाला है ना हाँ यहां मैं आ जाए पहली दफ़ा आए हूँ इस परिसर में सुना तो था यह ग्लोबल यह ब्रह्मकुमारी का बहुत बड़ा सेंटर यहां है और बड़ोदा के सेंटर में कई बार में गई हूँ और वहां वो हमेशा वहां के जो संचाले का है अरुना बेन वो मुझे हमेशा कहती थी कि आप जरूर वहां आईए और देखे कितना अलग यहां का विशेश महौल है और आट्मस्वेर है जो यहां का पवितरा आट्मस्वेर तो आज मैं सुबह आई तो मुझे जरूर एक विशेश अनुभव हुआ बहुत पाउरफुल उर्जा जैसे मझे फीलिंग हुआ और सभी यहां के अद्मिनिस्ट्रेटर संचाले का और माननिया जो दादी वगरे हैं सीनियर दादी उनसे सबसे मिलके एक अलग अनुभव फील हुआ एक उनका अशिरवाद मिलके भी खुशी हुई और मुझे यह आनन्द हुआ कि यह एक संस्ता है जो spiritual संस्ता जो बहनों के तरफ से महिला चला रही है महिला इसका संचालन कर रही है administration यह बहुत बड़ी बात मुझे लगी इसका अनुभव पूरा देखने को मिला और यह पूरा परिसर इतना environment was so peaceful तो उसका एक बहुत ही अच्छा experience हुआ मुझे यह जो title है राज माता ओ बढ़ोदा तो मैं जाना चाहूंगी कि इसके पीचे का इतिहास क्या है इतियास तो कुछ नहीं है हमारे परिवार काइकवाट परिवार इतने सालों से पड़ोद्रा में और गुजरात में जब आये थे माराथा लड़ाई करते करते सतर उस सदियों में जब यहां आए 200-300 साल पहले मुगलों के विरुद्ध में लड़ाई करते करते तब से माराथा लोग गुजरात में आए और तब से हमारा परिवार यहां स्थाइक हो गया और बरुडा उसका केंद्र बना पर पूरा वैसे तो वड़ोद्रा राज्य जो पहले कहते थे वो बहुत ही फैला हुआ था दुआरका के टिप भी वड़ोद्रा राज्य मिख्या आता था तो इतना फैला हुआ गुजरात में स्वतंतरता के बात तो अपने देश डेमोक्राटिक हो गए और यह सब टाइटल्स वगएरे का कुछ मतलब तो वैसे है नहीं पर एक हमारा अनोखा जो रिलेशन्शिप है जो हमारा संबंद वड़ोद्रा के लोगों के साथ है वड़ोद्रा के पूरव वड़ोद्रा सबी परिस्टियों में हम लोगों के साथ रहे हमेशा हम वड़ोद्रा छोड़ के बाहर बड़े शहर में रहने नहीं गए कि मुंबई में या दिल्ली में पर हम वहीं रहे और वहीं के संस्कृते वहीं के कल्चरल सीन को हम एक तरह से हम लोग उसके सहबागी हुए पहले ज के जो कल्चरल संस्कृतिए केंद्र कहते हैं गुजरात में जी वडूद्रा को कल्चरल कैपिटल ओफ Гुजरात तो इस संस्कृतिक महल को हम लोग किसी तरह अभी तक बचा सके हैं हमारे परिवार के मेरे पहले भी हमारे मेरे पती भी और उनके पहले के भी, तो सभी लोग, हम लोगों के साथ जुड़े रहे सभी तरह से, और मुझे लगता है यही एक कारण होगा कि लोगों का विश्वास और प्यार हमारे साथ अभी भी है, जी, जी, खास यही बात है, जैसे की students के life के अधी हम बात करें, तो हम देखते है की students में moral values का आज के टाइम में बहुत कमी हो चुकी है, और यहां पे moral values की बात बहुत जादा होती है, education किस तरीके से values को implement करें तो बहुत बात होती है यहां पर, तो आपको क्या लगता है कि spiritualities and values बच्चों के लिए कितना important है? Spirituality or value added education as we say is very very important. I am not the vice chancellor of the university so I am not running it day to day but I am the chancellor. So my position is different. However, I have a say in what happens and our vision of the अप्रित महुटसव अब अप्रित महुटसव हम लोग कर रहे हैं. So काफी सालों से उसका एक बहुत अच्छा एक repetition रहा है सालों से. और spirituality और उसके प्रती जो लगाव बच्चों को चाहिए, उसका हम हमेशा प्रैतना करते आ रहे हैं. हम लोग के लिए ये भी खुशी की बात थी कि श्री अर्बिंदो जैसे जो बाद में महर्शी बन गए और पॉंडिचेरी में उनका आश्रम अभी भी चल रहा है. उनके जैसे फिलोसोफर और थिंकर हमारे विश्व विद्याले के आर्ट्स कॉलिज के प्रिंसिपल रहे हैं. वो वहाँ खुद सिखाते थे और तेरा साल वो बड़ोद्रा में रहे उनके यंगर एज में. इस तरह के बहुत लोग वहाँ आएं, बहुत एमिनेंट जो अभी लोग बन गए हैं, आपके ग्लोबल समिट में भी बदमभूशन, डॉक्टर भातकर आ रहे हैं, विजय भातकर, वो भी हमारे अलमनाय रहे हैं, स्टूडेंट यूनिवर्सिटी के. इस तरह से हमारे अलमनाय बेस जो हमारे विश्वविद डेले कर रहा है, वो बहुत ही अच्छा रहा है, और जहां जहां अलमनाय ने हमारा नाम रोशन किया है, यूनिवर्सिटी का और यूनिवर्सिटी का नाम, अलमनाय के वज़े से ही बनता है, तो पर ये आपका कहना जरूर है कि आज के परिस्तिते में हम लोगों को एक बार फिर युवानों को, युवान बच्चों को खास करके, सभी को देहत्मिका के तरफ खीचना बहुत जरूरी है, जी, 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 क्योंकि ये इस एजुकेशन के साथ, जब ये संसकार मिले उनको, तो इस संसकार के वज़े से ही एक अच्छा व्यक्ति बन सकें, ये बहुत जरूरी है, हमारे देश के लिए भी और हमारे सभी हमारे विश्व के लिए भी ये जरूरी है, क्योंकि विश्व शान्ति के लिए ये लोग समझ सकें कि महिलाओं के लिए एक आदर होना चाहिए, एक हम लोग भूल गए हैं, और ये हमारे युवानों में हमको लाने की बहुत जरूरी है, आप ब्रहमा कुमारे इस केंपस में आये हैं, और ब्रहमा कुमारे इस महिला सशक्ती करण की एक मिसाल है पूरे विश्व भर में, बहुत सारे जो प्रोजेक्ट्स हैं, वो भी रन कर हैं, तो आपको यहां की कारे शाली को देख करके कैसा महसूस हुआ? नहीं, बहुत ही अच्छा लगा, और मुझे आनन्द हुआ, गर्व भी हुआ कि महिलाओं इतना सुंदर कामिहा हो रहा है, महिलाओं सशक्ती करने का एक अच्छा उधारनी यहां है, हम लोग अलग करनाने का प्रैतन तो करी रहे हैं, हमारे संस्ताओं के दारा उनको शिक्षन देके, उनको वोकेशनल ट्रेनिंग देके, हम अभी हमारी संस्ता जो चल रही है बहुत सालों से, अलग अलग तरह का वोकेशनल ट्रेनिंग देके, उनको साथ में हम उनको वैलियूस भी सिखान का प्रैतन करते हैं और इसमें हम प्रैतन तो चली रहा है और ब्रह्मा कुमारी इसका आज यहां देखके भी मुझे बहुत अनंद हुआ और एक साधना करके एक ध्यान करके एक जो शक्ति किसी को भी व्यक्ति को मिलती है उसके द्वारा काम करने की विशेश उर्जा आती है और वो आज यहां उसका अच्छा उधारन देखने को मिला जी अध्यात्मिक महौल है चारो तरफ यहां पर और मेरिटेशन की भी बात होती है और आपने यहां पर आके आपको जानकारे भी मिली होगी कि मेरिटेशन हमारी लाइफ में क्यों इतना इंपॉर्टेंट है तो म मैं करती हूँ अलग तरह से और अपने आप मेरिटेशन या ध्यान करना या एक भगवान का नाम लेके शांती से बैठना अपने आप में यह मुझे लगता है सभी के लिए बहुत ही जरूरी चीज़ बन गई है क्यूंकि हम इतने कारिय में बिजी रहते हैं तो थोड़ा अ and meditation is the only way और ध्यान जिसमें हम अपने आप थोड़ा समय बिता सकते हैं और मुझे खुशी है कि अनिक अलग-अलग संस्ताओं द्वारा meditation पे यह दिये जा रहा है उसके उपर importance दे रहे हैं और काफी युवान भाईयों भेनों भी meditation में अब जुड़ रहे हैं अच्छी तरह से यह बहुत ही अच्छी बात है मैं आपसे जाना चाहूंगी कि आप भी एक महिला है और महिला से शक्तिकरण की आप भी एक मिसाल है आपने बहुत सारे social work किये, समाज में परिवर्तन लाने के भी बहुत सारे आपने ऐसे activities भी की है तो ये इस show के मार्धम से आप देश की महिलाओं को क्या संदिश देना चाहेंगे जो आपके अंदर की शक्ति है उसको पहचाने क्यूंकि अगर आपकी इच्छा हो तो आप कुछ भी कर सकते हैं ये मैं कहना चाहूंगी मैं अनेक प्रकार से एक trust hospital के साथ भी जिड़ी हुई थी तो मुझे अनुभव हुआ सभी वर्गों के लोगों के साथ काम करने का राइट फ्रम दे ख्लास फॉर स्वीपर्स और मैं उसके साथ के उपर के senior doctors और वगेरों के साथ पर भी I was running the hospital तो मुझे उसका भी अनुभव हुआ और अनेक प्रकार से महिलाओं का ही hospital था महिलाओं के लिए और बच्चों के लिए maternity gynec वो हमारा thrust उसके उपर था तो बहुत ज़्यादा मैंने पास से उनकी अर्चने देखी हैं उनकी difficulties देखी हैं परन्तु अगर महिलाओं को support मिले सही समय तो वो सभी अर्चनों से बाहर निकल सकती हैं और यह मैं कहना चाहूंगी कि you have to support each other यह एक message देना चाहूंगी कि नहीं तो क्या होता है कि महिलाओं एक दूसरे के विरुद्ध में बोलने को और यह करने को प्रैत्न करते हैं लेकिन सभी का कुछ अर्चन सब के साथ चल रही है everybody is fighting their own battles so जड़ा अच्छी ध्यान पूर्वक और जड़ा प्रेम से देखें सब के तरफ यह ज़रूरी है और सब के साथ सथ भावना रखें प्रेम रखें तो बहुत अलग महौल दुनिया में हो सकता है जी बहुत अच्छी बात आपने कही कि हमें एक दूसरे का साथ देखे आगे चलना होगा यह तो संदिश जैसे आपने महिलाओं के लिए दिया और जाते जाते हमारे दर्शयों के लिए कोई inspirational message मैं खुदी यहां के inspiration ले रही हूँ लेकिन हां मैं कहूंगी कि यहां के मुझे बहुत विशेश उर्जा मिली और सभी को कहूंगी कि यह हमारा करतव्य है कि हम spirituality को अपने किसी तरह अपने जीवन में लाए क्योंकि इसके साथ ही हमारे जो भी पुराने बड़े काम हुए है वो हमेशा spirituality से जुड़े हुए रहे हैं जो बहदुरी के काम भी कभी भी ऐसे नहीं हुआ कि जो उसमें आध्यात्मिकार नहीं रही है वो हमेशा इस तरह से रहे हैं तो वो तो अपने को धर्म या जो अपना सही रास्ता दिखाने का कारिया हमको आध्यात्मिकार सही मिलता है तो वी हव तो वॉक ऑन दराइट पाथ हमारे देश में हमारे शहर में यह मेरे विश में विश्व में शान्ती ला सकते हैं और खास करके हमारे पूरे पर्यावरन के तरफ ध्यान दे के एक अच्छी तरह दे सकते हैं क्योंकि पर्यावरन की सुरक्षा पर्यावरन के लि हमारे पेड़ पॉज़ों के लिए, वाइल लाइफ के लिए, फॉरिस्ट के लिए, सभी चीज़ के लिए, जंगलों के लिए हमको अलग तरह से देखना है, हमारे नदियों के लिए, पानी की बचत, सो ये मुख्यों कारे लिया है मारे देश में सब बदल रहा है क्योंकि हमें देश में स्वच्छता जो चाहिए वो नहीं है सो मन का स्वच्छता और बाहर की स्वच्छता ये साथ में एक जुड़ा हुआ चीज है और इसको हम साथ में लेके चलना चाहिए जी बहुत आज आपने इतनी बखुबी चर्चा की है हर मैंटर को लेकर के और कैसे मुझे तो गर्फ है कि की बिंग अ वुमन आप इतने सारे समाज में बदलाव लेकर आ रहे हैं चाहे वो अजुकेशन के माध्यम से हो और आप एन्वारमेंट को लेकर के भी बहुत कंसर्ण है और कैसे समाज के उठान के लिए भी आप इतने सारी आक्टिविटीज करते रहते हैं तो आपका यहाँ पधारने पे मैं बहुत-बहुत धन्यवाद करती हूँ तो दर्शकों यह थे हमारे बीच में आज के हमारे मेमान राजमाता अबरोदा, श्रीमती, शुभांगिनी, गायगवार जी तो दर्शकों उन्होंने यह हमको बताया कि मेडिटेशन ही वो जरिया है जिसे व्यक्ति स्वयम से जोड़ सकता है और शिक्षा का जो उदेश्य है, वो प्रतम उदेश्य यही है कि अच्छा नागरिक बनना, अच्छा इंसान बनना और साथ ही उन्होंने यह भी बताया कि मेडिटेशन और स्पिरिच्वालिटी हमारी लाइफ में बहुत-बहुत इंपोर्टेंट है हम सब को मेडिटेशन का प्राक्टेस लाइफ में करना चाहिए तो दर्शिको, एक मुलाकात का यह एपिसोड हम यही समाप्त करेंगे अगले एपिसोड में फिर से मिलेंगे हमें दीजे इजाज़त, नमस्कार, ओम शान्दी